नमस्कार, स्वागत है आपका Cnews Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। उत्तर प्रदेश के मुखिया Yogi Adityanath ने मॉडल दिया हिंदू एकता का और ये मॉडल हिट है, लेकिन अब एक और मॉडल दिया जा रहा है मुस्लिम एकता का और ये मॉडल दे रहे हैं मौलाना। लेकिन इस मॉडल में सच्चाई थोड़ी सी अलग है। इसमें एकता की जगह भड़काने का तड़का डाला जा रहा है और इसी पर आज हम अपनी एक खास रिपोर्ट लेकर आए हैं। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने राष्ट्र को सशक्त रखने के लिए बटोगे तो कटोगे के बयान क्या दिए, सियासत मानो इन्हीं पर आकर टिक गई। विपक्ष को एक और मुद्दा मिल गया भाजपा को घेरने का। सीएम योगी ने कहा कि कटोगे तो बटोगे।
और राष्ट्र तब सशक्त होगा जब हम एक रहेंगे, नेक रहेंगे, तभी नेक रहेंगे। बटेंगे तो कटेंगे। आप देख रहे हैं ना, बांग्लादेश में देख रहे हो ना, तो वो गलतियां यहां नहीं होनी चाहिए। बटेंगे तो कटेंगे, एक रहेंगे तो नेक रहेंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि अगर बटोगे तो दूसरे महफिल सजाएंगे।
अगर हम बटेंगे तो बांटने वाले महफिल सजाएंगे। आज इन लोगों ने खुल करके बोलना शुरू किया है, खुल करके हमला करना शुरू करके दिया है। कल ये लोग हम पर होने वाले हमले और बढ़ाने वाले हैं। देश के कोने कोने में हर सनातनी को, इस देश को प्यार करने वाले को, इस देश की मिट्टी को प्यार करने वाले को, इस देश के कोटि कोटि जनों को प्यार करने वालों को, हर किसी को सतर्क रहने की जरूरत है। सनातन को मिटाकर ये देश को फिर एक हजार साल की गुले में गुलामी में धकेलना चाहते हैं।
ये बयान क्या दिए, पहले तो भाईजानों ने इनका विरोध किया। मुसलमानों के मसीहा बनने वाले A I M I M chief Asaduddin Owaisi ने तो मोर्चा ही खोल दिया, लेकिन अभी कुछ दिनों के अंदर भाईजान के सुर बदले बदले से लग रहे हैं। जो ओवैसी साहब अभी तक योगी मोदी का विरोध कर रहे थे, आज वो भी योगी मोदी की राह पर ही चलने लगे हैं। आप भी सुनिए क्या कह रहे हैं असदुद्दीन ओवैसी।
याद रखिए, जब तक आप भारत में मुसलमान अपनी सियासी क़यादत को नहीं बनाएगा, जब तक भारत में मुसलमान अपने वोटों से अपने नेताओं को नहीं बनाएगा, उस वक्त तक मुसलमानों को शिकायत करनी पड़ती रहेगी, उस वक्त तक मुसलमानों की आंख में आंसू आते रहेंगे, उस वक्त तक मुसलमान नौजवान जेल के में अपनी जवानी को बर्बाद करता रहेगा। आज आपको फैसला करना है कि क्या हम वतन अजीज में क्या हम वतन अजीज में भीख मांगेंगे? क्या हम वतन अजीज में नाम निहाद सेकुलर पार्टियों के उनके दफ्तर पर जाकर उनसे भीख मांगेंगे कि हमको हमारा हक दो? मैं आपको सिर्फ एक ही बात बताने आया हूं कि हमको अगर भीख मांगना है तो अल्लाह से मांगना है, अल्लाह हमारे लिए काफी है।
मुसलमान ये भी समझ चुके हैं कि एकता में ही भलाई है और उसी से बात बनेगी, एक दूसरे को साथ लेकर चलना ही होगा। लेकिन यहाँ क्या फर्क है, आपको बता दें कि इन भाईजानों की एकता वाली तकरीरें भड़काऊ हैं, जबकि इधर एकता की बात की जा रही है और इधर भड़काऊ तकरीरें दी जा रही हैं। और इसकी शुरुआत की मुसलमानों के सबसे बड़े रहनुमा Asaduddin Owaisi ने। इधर ओवैसी ने मुसलमानों को एकजुट होने की बात कही तो उधर सारे मौलाना मौलवी चलने लगे। जो जहां है उसने वहीं से लाउड स्पीकर बजाना शुरू कर दिया और वही बात दोहराना शुरू कर दी जो Asaduddin Owaisi बोल रहे हैं। लेकिन इन मौलानाओं के भाषणों में नफरत साफ दिखाई दे रही है, जो भड़काने और उकसाने वाली है, हिंदुओं के खिलाफ करने वाली है। अब आपको बता दें, इस तकरीर के पीछे वजह है Yogi Adityanath. जी हां, उन्होंने कहा कि एक रहेंगे तो नेक रहेंगे, बटेंगे तो कटेंगे। और इसी लाइन को आगे बढ़ाया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। उन्होंने कहा कि बटेंगे तो बांटने वाले महफिल सजाएंगे। इसके बाद आर एस एस प्रमुख mohan bhagwat ने कहा, हिंदुओं को संगठित रहना होगा। बाबा बागेश्वर ने भी कहा, हिंदुओं को एकजुट करने की जरूरत है। लेकिन योगी ने जो एकता का संदेश दिया वो एकता का कम और सियासी संदेश ज्यादा बन गया। जाहिर है यूपी में Yogi model हिट है, यही कारण है कि दूसरे प्रदेश में भी योगी के मॉडल को हाथों हाथ लिया जा रहा है। जैसे उनका हर एक मॉडल हिट रहता है, वैसे ही उनके इस एकता वाली लकीर को धीरे धीरे करके आगे बढ़ाया जा रहा है, जिसका असर राजधानी दिल्ली में देखने को भी मिला। दिल्ली में विश्व हिंदू परिषद ने शोभा यात्रा निकाली और हिंदू एकता का संदेश दिया।
हिंदू एकता की थीम पर निकाली गई इस यात्रा का मकसद ये था कि हिंदू अब बटेगा नहीं और ना ही उसे बांटने की कोशिश की जाए। इसी के चलते महाराष्ट्र से लेकर बिहार तक bjp के नेता अपने अपने सिरे से हिंदुओं को एकजुट करने की कोशिश में लगे हैं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNews Bharat.